Welcome दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और आप देख रहे हैं mechanic gyan channel. दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में है अशोक लेलैंड पच्चीस अठारह you truck और इसमें लगा है 9 स्पीड गियर। सो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, चलिए सबसे पहले तो मैं वो बात कर देता हूँ। इसमें दोस्तों एक तो रिवर्स गियर फंस रहा था और एक नंबर, तीन नंबर और पाँच नंबर गियर स्लिप मार रहा था, ठीक है, सॉरी पाँच नंबर फंस रहा था और बाकी गियर स्लिप मार रहा था, ठीक है, रिवर्स और पाँच नंबर, ठीक। तो हमने दोस्तों इसका गियर को ओपन किया है और ओपन करने के बाद में आप देख सकते हैं दोस्तों, एक बार चलिए मैं आपको मॉडल भी दिखा देता हूँ इसका। सो देख सकते हैं ये गियर है ZF nine S triple one zero D D, ठीक है, ये मतलब जेटअप का 9 स्पीड गियर गियर है और इसका मॉडल डी डी जो लास्ट में है, इस डी डी सीरीज़ को हमने आज पहली बार ओपन किया है। इसके पहले भी हमने जेटअप का 9 स्पीड गियर को ओपन किया है और हमने फिटिंग करके भी दिखाया है, उसका वीडियो भी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पूरा प्लेलिस्ट में दे दूंगा उसमें। और भी काफ़ी सारे 9 स्पीड के वीडियो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है।
सो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ जेटअप गियर बॉक्स को किस प्रकार से कैसे ओपन करना है और इसमें क्या प्रॉब्लम निकलता है, ठीक है।
सो दोस्तों आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर एक बैनर दिख रहा है, ये हमारा फैमिली ब्लॉग है, जो ब्लॉग के लिए मैंने अलग से यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है और उस यूट्यूब चैनल का नाम है पुष्पा रवि ब्लॉग। उस पर मैंने ये ब्लॉग को अपलोड कर दिया है दोस्तों, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस चैनल को विजिट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए और ब्लॉग को अच्छे से वॉच कीजिए, क्योंकि उसमें बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग अभी आने वाले हैं। सो दोस्तों चलिए हम ज़्यादा देरी न करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने इस 9 स्पीड गियर का टॉप कोर ओपन कर लिया है और टॉप कोर ओपन करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना होगा, क्लच हाउसिंग को ओपन करना होगा। क्लच हाउसिंग को ओपन करने के लिए दोस्तों हमें फार्क को बाहर निकालना पड़ता है, तब सारे जाके बोल्ट खुलते हैं। और देख सकते हैं हमने क्लच हाउसिंग को भी ओपन कर लिया है, ठीक है। सो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे एक क्लच सिलेंडर का ब्रैकेट भी लगा हुआ है, चलिए हम इसे भी निकाल लेते हैं और अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने ब्रैकेट को भी निकाल लिया है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, <clears throat> देख सकते हैं गियर बॉक्स में काफ़ी सारे सेंसर लगे हुए हैं, जो एक तो माइलोमीटर सेंसर है, एक रिवर्स का सेंसर है और एक लो हाई का सेंसर है। ये सारे सेंसर को सबसे पहले हमें खोल लेना है दोस्तों, क्योंकि क्या है, जब भी हम गियर बॉक्स ओपन करते हैं ना तो ये सेंसर सबसे पहले है ना इसे खोल लेना चाहिए, क्योंकि ये टूटने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है और ये सेंसर भी थोड़े से महंगे आते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने एक एक करके सारे सेंसर को निकाल लेते हैं, ठीक है। एक इसमें एयर ब्रीदर भी है, गियर बॉक्स का ब्रीदर भी है और एक रिवर्स फार का प्लेंजर भी है, ठीक है। तो ये चारों पांचों को हम निकाल लेते हैं, ठीक।
सो दोस्तों देख सकते हैं हमने सारे सेंसरों को निकाल कर बाहर कर लिया है। अब रिवर्स का एक प्लेंजर है, उसे भी हम बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये एयर ब्रीदर है, उसे भी हम निकाल लेते हैं, ठीक है।
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना होगा, पीटीओ बॉडी की असेंबली को हम बाहर निकाल लेते हैं। उसमें चार स्टड लगे हुए हैं, चारों स्टड के नट को ओपन करना है। उसके बाद में डायरेक्ट पीटीओ बॉडी को पीछे खींच लेना, पीटीओ बॉडी असेंबल बाहर निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से पीटीओ बॉडी बाहर निकल जाएगा। ऑयल कुछ ज़्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत होगा, ठीक है। तो देख सकते हैं पीटीओ बॉडी बाहर निकल गया है। चलिए इसे हम अब ट्रे में रख देते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं पीटीओ बॉडी का जो गियर है, पीटीओ गियर, उसका जो मीनिंग है हल्का हल्का स्लिप हो गया है। तो दोस्तों ये जब रैंप उठाते समय अगर पीटीओ आवाज़ करता है, कर्राने की आवाज़ आती है, तो ये गियर का मीनिंग चला जाने से ये प्रॉब्लम होता है। तो चलिए हम उसे भी चेंज कर देंगे जब गियर बॉक्स फिटिंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं ये कपलिंग, कपलिंग में दो कपलिंग के दो लॉक बोल्ट लगे होते हैं। वो दो लॉक बोल्ट को ओपन करना है, उसके बाद में कपलिंग को डायरेक्ट बाहर खींच लेना है। ये कपलिंग या तो बहुत टाइट रहता है या तो बहुत लूज रहता है, ठीक है। तो देख सकते हैं इस जगह पे दोनों बोल्टों से वो कपलिंग को लॉक करना होता है। अब दोस्तों हम क्या करते हैं, कपलिंग भी खुल गया, पीटीओ बॉडी भी खुल गया। अब दोस्तों हमें लो और हाई गियर का पिस्टन का जो कैप है उसे ओपन करना है। पिस्टन का कैप जो है उसमें तीन बोल्ट लगे होते हैं, आप इसे कवर भी बोल सकते हैं। एक्चुअल में जो पार्ट कैटलॉग में नाम है इसका जो कवर नाम है, है ना। तो देख सकते हैं ये तीन बोल्ट खोलने के बाद में इस कवर को डायरेक्ट आप पीछे खींच सकते हैं। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ एक पिस्टन लगा हुआ है, पिस्टन के ऊपर ओरिंग है, ठीक है, सील लगा हुआ है, ठीक, उसे भी हमें निकालना होगा, ठीक है। तो ये नट जो दिख रहा है यहाँ पे बाईस नंबर का नट लगा हुआ है, उसे ओपन करके पिस्टन को निकाल लेना है, ठीक है। अगर आप लो गियर का जो असेंबली को अगर पूरा का पूरा अगर खोलना चाहते हैं तो आपको कपलिंग, कपलिंग भी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और आप जो घेरे के बोल्ट खोल दोगे उसके बाद में जो फार्क का दो बोल्ट आता है फार्क लॉक करने के लिए, ठीक है, उसे खोल दोगे तो पूरा असेंबल बाहर निकल जाएगा। बट लेकिन हमें एक एक पार्ट अभी पूरा ओपन करना है क्योंकि प्रॉब्लम अभी हमें मिला नहीं है, ठीक है। तो हमें एक एक करके अच्छे से ओपन करते हैं, ठीक है। अब क्या करते हैं दोस्तों, ये जो लो गियर का जो पूरा असेंबली है उसके राउंड में ये सारे बोल्ट लगे हुए हैं सत्रह नंबर, तो सारे बोल्ट को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमें ये जो फॉर्क में फॉर्क लॉक करने के लिए दो बोल्ट लगते हैं दोनों साइड में, उस बोल्ट का नाम है आर्टिकुलेशन बोल्ट, ठीक है। लेकिन वो यार बहुत लंबा चौड़ा नाम है, हम तो शॉर्टकट में बोल्ट बोल देते हैं बस, ठीक है। तो चलिए हमें दोनों बोल्ट को ओपन करना होगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा टाइट रहता है, जब तक हम उस बोल्ट को ओपन नहीं करेंगे तब तक हम पूरा जो लो गियर का असेंबली है उसे बाहर नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो सो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने दोनों बोल्ट को बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना होगा, इसे हल्का हल्का सा ऊपर चोट मारना होगा और पूरी की पूरी जो बॉडी है, सिर्फ बॉडी निकलेगा अभी, है ना। इसमें अभी लो गियर की सिर्फ बॉडी निकलेगी क्योंकि हमने मेन शाफ्ट का जो कपलिंग है उसे निकाल दिया है, ठीक है। और जो फार्क का केप है, मतलब पिस्टन का जो केप है उसे भी निकाल दिया, तो सिर्फ अभी बॉडी निकलेगी, मतलब एक एक पार्ट निकलेगा इसमें से, ठीक है। नहीं अगर कपलिंग नहीं खोलते तो ये डायरेक्ट पूरा का पूरा असेंबल बाहर निकल जाता, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो चलिए हम इसे साइड में रख देते हैं और उसके बाद दोस्तों हम फिर एक एक करके और भी सारे पार्ट को निकाल। और ये है इनपुट शाफ्ट। इनपुट शाफ्ट मतलब जो पीटीओ को, पीटीओ जो पीटीओ गियर है उसको कनेक्ट करता है, ठीक है। ये एकदम फ्री होता है। चलिए हम इसे बाहर निकाल कर ट्रे में रख देते हैं। अब दोस्तों क्या करना होगा, हमें फॉर्क के साथ में पूरी असेंबली, गियर की असेंबली को बाहर निकालना है, ठीक है। इसमें प्लानेटरी नहीं निकलेगा, ठीक है। ये सिर्फ फॉर्क के साथ में पूरा गियर का असेंबली बाहर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको एकदम सेंटर टू सेंटर उठाना है तभी ये बाहर निकलेगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी टेढ़ा करोगे तो आप ठोकते रह जाओगे, ठीक। तो देख सकते हैं एकदम सेंटर टू सेंटर उठाना है आपको, इजीली पूरा गियर की असेंबली पूरी बाहर निकल जाएगी, देख सकते हैं। चलो ऐसे कि ऐसे ही हम इसको किसी चीज़ के ऊपर रख देते हैं, चलो ट्रे के ऊपर रख देते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हमें प्लानेटरी असेंबली को बाहर निकालना है, ठीक है। प्लानेटरी असेंबली भी बहुत भारी होता है, तो, तो हमें क्या करना होगा, प्लानेटरी असेंबली को उठाने के लिए हमें सबसे पहले इसके ऊपर कपलिंग फिटिंग करना होगा। और कपलिंग फिटिंग करने के बाद में, कपलिंग फिटिंग करने से क्या होगा, उसकी पकड़ बन जाएगी, तो एकदम सीधा सीधा उठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये प्लानेटरी के नीचे एक और सन गियर है जो कि एकदम सेंटर टू सेंटर ये प्लानेटरी में फिटिंग है, तो इसे हमें सीधा सीधा उठाना पड़ेगा तभी ये जाके निकलेगा। तो देख सकते हैं कितना इजीली निकल गया कपलिंग लगाने के बाद में, ठीक है। तो चलिए इसे भी हम साइड में रख देते हैं। और ये देख सकते हैं मेन शाफ्ट के ऊपर लगा है सन गियर, और इस सन गियर को ओपन करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ। देख सकते हैं, पहले इसे देख लेते हैं। ये देख सकते हैं इसमें लगा हुआ है फार्क की प्लेटें, ठीक है, पट्टियाँ लगी है फार्क की तीनों, देख सकते हैं। और इसके ऊपर एक लॉक लगा हुआ है, इसके ऊपर एक प्लेट लगी हुई है। और आप ये स्प्रिंग को देख सकते हैं, साइड में एक एलंकी दिया हुआ है, ये स्प्रिंग, इसके बारे में मैं आपको गियर बॉक्स फिटिंग समय में बताऊंगा, ठीक है।
सो आप देख सकते हैं अभी उसके बाद में और आगे देखेंगे तो एक रिवर्स का पिन दिख रहा है, जो लॉक निकाल रहे हैं उसके जस्ट सामने देखिए आप एक रिवर्स का पिन दिख रहा है, उसके ऊपर भी एक लॉक लगा है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम एक काम करते हैं, इस सन गियर को बाहर निकालना है। तो सन गियर को बाहर निकालने के लिए हमें लॉक निकालना होगा और ये गियर या तो बहुत ज़्यादा फ्री होता है या तो एकदम टाइट होता है, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी इसका सेंटर आउट हो गया तो वो निकलता नहीं है, फिर उसके लिए हमें बहुत तगड़ा जुगाड़ बनाना पड़ता है। सो मैं आप लोगों को बता देता हूँ मैंने क्या जुगाड़ बनाया था इसको निकालने के लिए, ठीक है। मैंने दो फिंगर लिए थे, वो भी ओल्ड फिंगर था, उसका मैंने पुलर बनाया था। पुलर किस प्रकार से कैसा बनाया था आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसको नीचे रख के आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से मैंने उस गियर को निकालने के लिए पुलर बनाया था। तो देख सकते हैं एक पट्टे के ऊपर दोनों फिंगर के झूले से मैंने होल करके ऊपर टाइट कर दिया था और जो फिंगर का निचला हिस्सा है उसको हल्का हल्का मैंने बेंड कर दिया था, ठीक है। और ऊपर मैंने एक बोल्ट लगा दिया था ताकि ये फिंगर का काम, ओ सॉरी पुलर का काम करे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने पुलर बना करके उस सन गियर को ओपन किया था, ठीक है। अब क्या करना होगा दोस्तों, हमें आगे से टॉप कवर को ओपन करना है, ठीक है। हमें एक काम करना है, पीछे हमने पिनियन को, पिनियन का जो गियर था उसे हमने निकाल दिया है और उसके बाद में जो रिवर्स गियर का शाफ्ट था उसके लॉक को निकाल दिया और उसके बाद दोस्तों हमें टॉप कवर निकालना है। तो दोस्तों देख सकते हैं टॉप कवर के सारे बोल्ट हमने ओपन कर दिया, उसके बाद में भी हल्का टॉप कवर लटक रहा था। और ये देख सकते हैं टॉप कवर निकालने से पहले ऑयल पंप को ज़रूर बाहर निकाल लें, ठीक है। ये ऑयल पंप है, इस गियर बॉक्स में ऑयल पंप लगता है, फिर से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और ये देख सकते हैं ये ऑयल पाइप का लाइन है, ठीक है। तो ये लाइन ही थोड़ा सा फंस रहा था, अब फंस कहाँ रहा था मैं चलिए मैं बताता हूँ। देख सकते हैं ये बॉडी में पाइप आया हुआ है, तो ये इसमें थोड़ा सा बेंड होने की वजह से ये फंस गया है, ठीक है। अब हल्का सा उसको स्क्रू ड्राइवर से मैं सीधा करके उठा देता हूँ तो ये आसानी से बाहर निकल जाएगा। तो देख सकते हैं ये, ये जो टॉप कवर में ये पाइपलाइन जो एक्स्ट्रा दिख रहा है ना, ये ऑयल पंप के लिए ही लगी हुई है, जो गियर बॉक्स से ऑयल को ऑयल पंप तक पहुंचाता है और उसके बॉडी के लाइन में देता है, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने टॉप कवर को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, चलिए एक काम करते हैं, इनपुट शाफ्ट को निकाल लेते हैं और एक एक फार्क, अब आपको पता होगा कि गियर बॉक्स कैसा खोलते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं ये जो फॉर्क प्लेट है उसमें एक प्लेट लगी होती है, उसे हमें निकालना है। उसके बाद में इनपुट शाफ्ट को निकाल लो। चलिए इनपुट शाफ्ट को हम ट्रे में रख देते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों सैकड़ों को भी निकाल लेते हैं और हमें चार सॉरी चार नंबर और तीन नंबर का जो फॉर्क है उसे ओपन करना है। तो दोनों साइड से पहले गियर बॉक्स के दोनों बोल्ट को ओपन कर लेते हैं जो फॉर्क सपोर्ट के लिए लगते हैं। मैंने अभी उसका नाम बताया था आप लोगों को, पार्ट कैटलॉग के नाम से क्या बोलते हैं उसे, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने सैकड़ों भी निकाल लिया है और एक एक करके सारे फार्कों को हमें निकाल लेना है। जो लास्ट की जो नीचे वाली रहेगी वो फार्क अभी नहीं निकलेगा।
इसके बाद दोस्तों हमें एक नंबर और दो नंबर का फ़र्क निकालना होगा और उसके बाद दोस्तों हमें काउंटर शाफ्ट को बाहर निकाल लेना है। काउंटर शाफ्ट इजीली बाहर निकल जाएगा, हल्का सा मेन शाफ्ट को पीछे खींचना होगा, उसके बाद में बाहर निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा हमने क्या है वीडियो मिस कर दिया काउंटर शाफ्ट निकालते समय का, ठीक है, बट कोई बात नहीं, ये एकदम मतलब इजी है। जैसा एक जेटअप या सिक्स गियर खोलते हैं बस उसी प्रकार से ये भी है, बस इसमें एक्स्ट्रा क्या है जो पीछे का जो लो गियर का सिस्टम है ये एक्स्ट्रा दे दिया है, इसलिए ऐसा लगता है, ठीक है। और ये देख सकते हैं हमने एक स्प्रिंग और वो एल की को खोला है, जो हमने पहले बताया था कि ये क्या काम करता है, तो वो मैं बाद में बताऊंगा आप लोगों को। ये इसमें एक, एक छोटी सी पट्टी है जो उसमें स्क्रू से दबाने से वो अप डाउन होता है, ठीक है। लेकिन वो क्यों होता है, क्या होता है, मैं वो फिटिंग करते समय आप लोगों को बताऊंगा। फिलहाल चलिए हम रिवर्स गियर का जो है पिन उसको निकालना है, उसके लॉक को, और रिवर्स गियर को बाहर निकाल लेते हैं। और इसका जो रिवर्स गियर है दोस्तों ये अंदर साइड से निकलता है, ठीक है। मैं आप लोगों को अभी चेक करके भी बता दूंगा। ये इसको जो इसका रिवर्स गियर है ये बाहर के बाहर नहीं निकाल सकते। तो देख सकते हैं हमने रिवर्स गियर के पिन को बाहर निकाल लिया है और उसके बाद में चलिए देखते हैं यहाँ से गियर निकलता है या नहीं निकलता है। तो देख सकते हैं बस इतना ही आएगा गियर, इससे बाहर नहीं निकाल सकते। तो आपको क्या करना होगा, मेन शाफ्ट और काउंटर शाफ्ट निकालने के बाद में दोस्तों ये रिवर्स गियर एकदम लास्ट में निकलेगा। लेकिन आपको जब गियर फिटिंग करोगे उस समय भी ध्यान देना है, सबसे पहले आपको रिवर्स गियर फिटिंग करना है, उसके बाद में मेन शाफ्ट और काउंटर शाफ्ट को फिटिंग करना है, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने काउंटर शाफ्ट को तो निकाल दिया था, थोड़ा सा वीडियो मिस हो गया था उसमें, बाकी अभी मेन शाफ्ट को निकाल दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों हमने मेन शाफ्ट को भी निकाल दिया, इसमें दो तीन चोट मारी। हमने क्या है वीडियो बनाते समय वीडियो को ऑफ कर दिया था और वीडियो बना रहे थे, तो मेन शाफ्ट का भी हमने इसमें मतलब शूट नहीं हो पाया। सो देख सकते हैं अभी हमने मेन शाफ्ट को बाहर निकाल लिया है और उसके बाद में इसमें रिवर्स गियर है उसे हम बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं ये रिवर्स गियर वहीं के वहीं फंसा हुआ है और आप देख सकते हैं ये रिवर्स गियर, ठीक है, उसके अंदर दो बेरिंग भी लगी हुई है। तो चलिए हमने पूरे गियर बॉक्स को डिसमेंटल कर लिया है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है थोड़ा सा हम मेन शाफ्ट को डिसमेंटल कर लेते हैं, उसके बाद में फिर आप लोगों को बताते हैं कि इसमें क्या-क्या खराबी निकला है और कौन सा कौन सा पार्ट डैमेज है, ठीक है। तो देख सकते हैं ये पूरा का पूरा मेन शाफ्ट है, है ना, और ये है वो सन गियर जो मैंने बोला था मेन शाफ्ट में जो पीछे लगता है। और देख सकते हैं ये लो गियर और रिवर्स गियर दोनों का तीत खराब है, सॉरी एक नंबर और लो गियर का, ठीक है, पूरा मीनिंग स्लिप हो गया है। और देख सकते हैं रोलर बेरिंग सैंक्रोकोन, ये सारा टूटा हुआ है और ये इतने सारे पार्ट इसके डैमेज हैं, इस वजह से ये गियर में प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है। सो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।